हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका Banker Capsule में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि hdfc bank का जो millennia credit card है इसके बारे में, ठीक है, कि इस millennia credit card का क्या बेनिफिट्स है, क्या फीचर्स है, क्या एलिजिबिलिटी है, कौन-कौन से लोग यूज कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग पूरा डिस्कशन करेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि पूरा वीडियो आपको पसंद आएगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के बीच शेयर भी ज़रूर कीजिए, ठीक है। तो समय नहीं बर्बाद करते हुए हम बढ़ते हैं आगे की ओर।
When you see the world as a millennial, you see possibilities beyond the ordinary. Your life is an inspired one, and now you can get more out of it with the Millennia Credit Card. The more you go for, more comes back to you. And when you see the
देखिए, अगर हम बात करते हैं बेनिफिट्स की, तो सबसे पहले ये देख लीजिए कि कुछ बेनिफिट्स क्या है। सबसे पहले में आता है वेलकम बेनिफिट्स, कि जैसे ही आप ये क्रेडिट कार्ड लेते हैं तो वेलकम बेनिफिट्स में आपको वन थाउजेंड रुपये का worth of gift voucher if spends reach rupees one lakh per quarter in the card's first year. तो जब से ही आप कार्ड परचेज करते हैं तो कार्ड के फर्स्ट ईयर में अगर पर क्वार्टर ऑफ वन लाख तक का स्पेंड कर सकते हैं, ये करते हैं, तो आपको ईजिली वन थाउजेंड का वाउचर, गिफ्ट वाउचर मिलता है, ठीक है। Get one hundred cash points on payments of membership fee. Membership fee अगर आप पेमेंट करते हैं तो आपको वन थाउजेंड का कैश पॉइंट्स मिलता है। कैशबैक की अगर हम बात करते हैं तो फाइव परसेंट का कैशबैक मिलता है Amazon पे, Flipkart पे, Flight & Hotel booking. अगर आप इस पर बुकिंग करते हैं या Amazon पे कोई सामान परचेज करते हैं, ठीक है, तो और अगर उसका कम से कम minimum transaction size जो अगर टू थाउजेंड है, यानी टू थाउजेंड से प्लस जो भी आप करते हैं उस पर आपको फाइव परसेंट का कैशबैक मिलता है। टू पॉइंट फाइव परसेंट का कैशबैक मिलता है ऑन जितने भी आप online spends करते हैं, जितने भी ऑनलाइन खर्च कीजिएगा उसमें आपको टू पॉइंट फाइव परसेंट का कैशबैक मिलता है। उसका भी कंडीशन यही है कि कम से कम का ट्रांजेक्शन टू थाउजेंड का होना चाहिए। वन परसेंट का कैशबैक मिलता है आपको सारे offline spends पे एंड Wallet पे reloads, वहाँ भी मिनिमम ट्रांजेक्शन जो है कम से कम एक सौ रुपया का होना चाहिए, ठीक है। हम बात करते हैं लॉन्ज एक्सेस की, ठीक है, कि इस millennia credit card में आपको कितने का लॉन्ज एक्सेस है। तो enjoy eight free domestic lounge access visited per year under Visa, Mastercard, Diners Club lounge access programme, ठीक है। मतलब आपको टोटल आठ डोमेस्टिक लॉन्ज एक्सेस फ्री होता है पर क्वार्टर टू, ठीक है, आप ये मान सकते हैं। मतलब ईयरली आपको आठ मिलेगा, ठीक है, लेकिन अगर एक ही क्वार्टर में चाहिए कि आठों मिल जाए तो ये पॉसिबल नहीं है। वन एक क्वार्टर में आपको आठ ही मिले, ये दो ही मिलेगा, ठीक है, टू इन अ क्वार्टर। अब हम बात करते हैं कि आपको क्या माइलस्टोन बेनिफिट्स मिलती है।
तो spend thirty thousand and above in the first ninety days and get first year of membership fee waived off. अगर आप अगर आप यहाँ पे क्या करते हैं, थर्टी थाउजेंड से ज़्यादा का खर्च करते हैं किस पे, फर्स्ट नाइन्टी डेज में, तो इस केस में आपको फर्स्ट ईयर का जो मेंबरशिप फ़ी जो होता है वो वेब्ड अप हो जाता है, उसका प्राइस नहीं लगता है, फ्री हो जाता है। अगर हम फ्यूल सरचार्ज वेवर की बात करते हैं तो avail one percent fuel surcharge waiver on transactions above four hundred, maximum waiver of two hundred fifty per statement cycle. ठीक है, मतलब ये कहना है कि चार सौ रुपया से ऊपर का जितने का भी आप फ्यूल लेते हैं, पेट्रोल लेते हैं या डीजल्स लेते हैं क्रेडिट कार्ड के माध्यम से, तो आपको वन परसेंट का कैशबैक उसमें ज़रूर मिलेगा। अगर हम बात करते हैं रिवार्ड्स स्ट्रक्चर का, तो आपको पता होना चाहिए कि the cashback earned on HDFC Millennia credit card can be accumulated, you can redeem it as cash points against your monthly statement balance. आप रिवार्ड्स पॉइंट जो भी आपको मिलता है आप उसको कैशबैक को क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं, एक्यूमुलेट करते हैं, इकट्ठा करते हैं। उसके बाद क्या होता है कि आप इसको इजीली रिडीम कर सकते हैं जब पूरा कैश पॉइंट बन जाता है। तो each cash point is equivalent to one. The minimum cash points balance required for redemptions against the statement balance is 2500 cash points redeemable in multiples of 500 only. Redeem करने के लिए कम से कम 2500 कैश पॉइंट्स आपका होना चाहिए, ठीक है, तभी आप ये कर सकते हैं, रिडीम कर सकते हैं, यानी पैसा में इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। Redeem cash points at the conversion rate of one cash point rupees zero point thirty paisa, मतलब वन कैश पॉइंट का मतलब होता है जीरो पॉइंट थर्टी पैसा आपको रुपया मिलता है। Redemptions of cash points can be done against rewards catalogue. Rewards catalogue के अगेंस्ट आप उसको रिडम्पशंस कर सकते हैं। You can also opt for flight for hotel booking in that case. मतलब आपको जो होता है आप उसको क्या करते हैं, रिवार्ड्स पॉइंट्स में भी ले सकते हैं, ठीक है। दूसरा क्या है, आप फ्लाइट या होटल बुकिंग भी आप उसी कैश पॉइंट से कर सकते हैं। Cash points have to be redeemed before completing one year of accumulation. अगर ऐसा भी नहीं है कि आप कैश पॉइंट्स को इकट्ठा कर रहे हैं कर रहे हैं पच्चीस सौ ज़्यादा हो गया कर रहे हैं, नहीं, ए वन ईयर से ज़्यादा आप उसको नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं ज्वाइनिंग फ़ी वेवर, ठीक है। तो ज्वाइनिंग फ़ी वेवर क्या है कि गेट ज्वाइनिंग फ़ी ऑलरेडी हम बता चुके हैं। Get joining fee waiver on spending thirty thousand or more than in first three month. अगर फर्स्ट थ्री मंथ में आप थर्टी थाउजेंड से ज़्यादा का स्पेंड करते हैं तो आपका जो होता है वो फ़ी वेव कर दी जाती है उस ईयर के लिए। एनुअल फ़ी वेवर की हम बात करते हैं तो get renewal fee waiver on spending one lakh or more than in the first year. अगर फर्स्ट ईयर में वन लाख और वन लाख से ज़्यादा का परचेज करते हैं उस केस में आपका एनुअल फ़ी जो होता है वो फर्स्ट ईयर के लिए वेब्ड ऑफ हो जाता है, फ्री हो जाता है।
एडिशनल फीचर्स की बात करते हैं तो जीरो कॉस्ट लाइबिलिटी होता है, आपको पता ही है कि जीरो कॉस्ट लाइबिलिटी है। अगर क्रेडिट कार्ड कुछ खो जाता है या कुछ हो जाता है उसमें आपको कुछ देने की ज़रूरत नहीं है, वो बैंक की लाइबिलिटी है, आपकी लाइबिलिटी नहीं है। Interest free credit card period की आपको मालूम है कि कोई भी क्रेडिट कार्ड, सारी क्रेडिट कार्ड इंटरेस्ट फ्री ही होती है फिफ्टी डेज़ के लिए। फिफ्टी डेज़ के लिए आप पैसा को इजीली यूज कर सकते हैं, उसमें बैंक आपका कोई इंटरेस्ट नहीं लेगी। रिवॉल्विंग क्रेडिट आपको ऑलरेडी पता है, ये सब इसके बेनिफिट्स हो गए। बात करते हैं फ़ी स्ट्रक्चर्स का, तो ज्वाइनिंग ऑफर ये है कि जैसे ही आप इस क्रेडिट कार्ड को लेते हैं, ये ज्वाइन करते हैं, तो ज्वाइनिंग मेंबरशिप फ़ी जो है वो वन थाउजेंड प्लस अप्लीकेबल टैक्स होता है। वन थाउजेंड और किस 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 में फ्री हो जाता है वो हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। मतलब ज्वाइनिंग ऑफर जो है आपको one thousand plus applicable tax लगेगा। अगर रिन्यूअल इसका है, renewal offer, renewal membership fee waived off by spending one lakh and above in the first year. Already भी हम बता चुके हैं कि ज्वाइनिंग फ़ी है वन थाउजेंड प्लस टैक्स। अगर रिन्यू करवाना चाहते हैं तो रिन्यू करवाने के क्षेत्र में अगर फर्स्ट ईयर का वन लाख अब स्पेंड कर लिए तो आपका इजीली वो फ्री हो जाएगा। इनकम एलिजिबिलिटी की बात करते हैं कि किन किन लोगों को हम लोग ये कार्ड दे सकते हैं, ये किन किन लोगों के लिए, किन किन लोग ये कार्ड ले सकते हैं, ठीक है। अगर हम इनकम एलिजिबिलिटी की बात करते हैं तो आपको पता है कि सैलरीड दो प्रकार के इंडिया में लोग हैं, एक है सैलरीड और एक सेल्फ एम्प्लॉयड। तो जो लोग सैलरीड हैं उनका age twenty one to sixty years होनी चाहिए। ग्रॉस मंथली इनकम अगर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से ज़्यादा है तभी हम लोग ये क्रेडिट कार्ड दे सकते हैं। सेल्फ एम्प्लॉयड इंडियन नेशनल की बात करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड की, तो उनका एज भी twenty one to sixty five years होना चाहिए। इनकम यानी आईटीआर हम लोग लेते हैं, आईटीआर जो है सिक्स लाख पर एनम से ज़्यादा का आईटीआर होना चाहिए, ठीक है। तो यही सब इसका इनकम एलिजिबिलिटी रहा। अगर हम डॉक्यूमेंटेशंस की बात करते हैं तो हम क्या लेते हैं, तो प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में हम PAN card, Aadhaar card, voter ID card, ये कोई भी चीज़ ले लेंगे। प्रूफ ऑफ एड्रेस में हम Aadhaar card, passport, utility bill तीन मंथ से ज़्यादा का ये नहीं होना चाहिए, ठीक है, ये सब हम लोग लेंगे। अगर इनकम प्रूफ की बात करते हैं तो bank statement for last three months लेंगे, सैलरी स्लिप लेंगे लास्ट थ्री मंथ का, ठीक है, या audited financial for the last two years, ये सब चीज़ हम लोग लेंगे सेल्फ एम्प्लॉयड के केस में। डॉक्यूमेंटेशंस को आप अच्छे से समझ लीजिए, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि पूरा का पूरा वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। millennia क्रेडिट कार्ड के बारे में हम बहुत अच्छा से डिस्कशन किए हैं, एक एक पॉइंट को बहुत अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश किए हैं, ठीक है। इसके बाद भी अगर कोई मन में डाउट रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम आंसर ज़रूर देंगे। तो पूरा वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल पर अगर नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिए।